नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं vitamin D ki deficiency के सिम्टम के बारे में। Vitamin D ki deficiency में शरीर में क्या होता है, कौन से symptoms से हमें पता चलेगा कि हमारे शरीर में Vitamin D की मात्रा कम हो चुका है, इसके बारे में वीडियो होगा, तो वीडियो को ज़रूर अंत तक देखना। देखो, vitamin D ki deficiency एक बहुत बड़ा बीमारी है जो ग्लोबली बहुत बड़ा स्केल पे इंक्रीज हो रहा है, बढ़ रहा है। अगर आ, पूरा, पूरा मतलब ग्लोबल बात करें, सारे विश्व की बात करें, तो यहाँ पर भी इसमें नियर अबाउट 40% पॉपुलेशन, 100 में से 40 लोगों में vitamin D ki deficiency है। तो इतना ज़्यादा बड़ा एक बीमारी, मगर फिर भी लोग इसको लेके कम बातें करते हैं। देखो, vitamin D ki deficiency लेके कम बात इसलिए होता है क्योंकि vitamin D ki deficiency को पकड़ना बहुत मुश्किल होता है। पहली दफ़ा जब ये स्टार्ट होता है, पहला जब ये स्टार्ट होता है तब धीरे धीरे ये जो symptoms होते हैं उन symptoms को हम पकड़ नहीं सकते। धीरे धीरे ये symptoms को हमको टैली करना पड़ता है। मल्टीपल symptoms है, एक से ज़्यादा सिम्टम अगर एक साथ हो रहा है इनमें से, तो आपको पता चलेगा कि आपके शरीर में Vitamin D की मात्रा कम है। अब देखो, Vitamin D तैयार होता है स्किन में, स्किन में Vitamin D तैयार होता है और ये तैयार कहाँ से हो रहा है? सनलाइट, आपके धूप से स्किन के सेल्स जो है वो पर्टिकुलरली Vitamin D को तैयार करता है। अब धूप भी जो लोग अभी के ज़माने में हम जानते हैं कि वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, घर से काम करना पसंद कर रहे हैं, घर से काम कर रहे हैं, तो वो बाहर जाना उन लोगों का कम हो चुका है। तो ऑब्वियसली धूप कम आएगा, स्किन पे कम कांटेक्ट करेगा, तो Vitamin D भी बॉडी में कम मात्रा में तैयार होगा। इसलिए दिन ब दिन Vitamin D का मात्रा बॉडी में कम होता जा रहा है लोगों में। अब symptoms की बात कर लेते हैं। Vitamin D शरीर में कम है, इसका जो symptoms है वो डायरेक्ट ऐसा कोई symptoms नहीं है जिससे कि आपको एकदम 100% पता चल ही जाएगा, क्योंकि इसका कुछ ऐसे symptoms है जो कि अलग-अलग बीमारी से भी लिंक्ड है। मगर फिर भी अगर ऐसा चार symptoms में जो हम बात करेंगे ये आप में हो तो आप डेफिनेटली ब्लड चेकअप करवाए फॉर विटामिन डी थ्री। तो देखो यहाँ पर क्या होता है, पहली दफा है तो दर्द होना शरीर के अलग-अलग जगह, जैसे कि मसल्स, मसल्स में दर्द होने लगेंगे और जॉइंट्स में भी पेन होने लगेगा, बोन जो हड्डी है उसमें भी दर्द होना, क्योंकि Vitamin D की कमी से क्या होता है, बोन का जो हेल्थ है वो अच्छा नहीं रहता है, बोन डेंसिटी कम होने लगता है। उस हिसाब में भी Vitamin D का काम होता है बोन को स्ट्रांग रखना। इसलिए vitamin D along with calcium, ये दो ही इंपॉर्टेंट होता है बोन को स्ट्रांग रखना। तो Vitamin D की कमी से बोन में जो है वो वीक हो जाता है, उसके साथ साथ मसल वीकनेस होता है, उससे मसल पेन होता है। ये एक पहला सिम्टम। सेकंड, दूसरा सिम्टम जो लोग अवॉइड कर लेते हैं अभी के ज़माने में, बहुत सारे अलग-अलग रीजंस में होता है, जो कि नींद ना आने की बीमारी। आपके नींद धीरे-धीरे कम होने लगेंगे, आपको लगेगा कि यार कोई प्रॉब्लम चल रहा है, कोई स्ट्रेस चल रहा है। स्ट्रेस तो है ही लाइफ में, हर एक के लाइफ में प्रोफेशनल स्ट्रेस है, बाकी का अलग-अलग प्रकार की स्ट्रेस भी है, मगर यहाँ पर स्ट्रेस ये Vitamin D की कमी बॉडी में है तो वो ज़्यादा एलिवेट कर जाएगा, बढ़ जाएगा। उसके साथ साथ और बात होता है नींद कम आना, उसके साथ एंजाइटी ज़्यादा होना और डिप्रेशन। जी हाँ, एंजाइटी और डिप्रेशन भी Vitamin D की कमी के साथ डायरेक्ट लिंक्ड है। बहुत सारे रिपोर्ट, बहुत सारे रिसर्च पेपर इसको एस्टैब्लिश किया है कि Vitamin D की कमी से लोगों में डिप्रेशन का जो अमाउंट, डिप्रेशन का एक अगर स्केल पकड़ा पकड़ के हम चले, वो स्केलिंग जो है बढ़ रहा है डिप्रेशन का। तो ये एक बात होता है, डिप्रेशन, एंजाइटी, नींद ना आना सब एक साथ मिलके आता है vitamin D ki deficiency में। और एक सिम्टम vitamin D ki deficiency कुछ लोगों में पाए जाते हैं जो कि बाल झड़ जाना। तो बाल झड़ रहा है, उसके साथ साथ दर्द हो रहा है मसल में, टायर्डनेस आ रहा है, एंजाइटी, ये सब कुछ अगर एक साथ आ रहा है किसी इंसान में तो आप सोच सकते हो कि हो सकता है कि vitamin D ki deficiency हो। और अगर उस इंसान ने अपने लाइफ की मैक्सिमम टाइम इंडोर बिता रहे हैं, बाहर आउटडोर नहीं जा रहा है, काम वगैरह सब कुछ घर से कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली ये चांस है कि 90% केसेस में वो vitamin D three vitamin D deficient है। तो उनको ब्लड टेस्ट करवाए, vitamin D चेक करे। सिंपल सा ब्लड टेस्ट आता है, vitamin D ब्लड में कितना है चेक हो जाएगा। चेक होने के बाद आप उसको ट्रीट कर सकते हो। तो ये होता है अलग अलग चार इंपॉर्टेंट symptoms जिससे कि पता चलेगा कि आपके शरीर में vitamin D की मात्रा कम है या नहीं। अगर मात्रा कम है तो ऑब्वियसली डरने की कोई बात नहीं है, क्योंकि ये सप्लीमेंट लेके ओवर द काउंटर सप्लीमेंट्स आता है, खाना ठीक ठाक से खा के आप इसको ठीक कर सकते हो। ठीक है, so that's all about the vitamin D three symptoms, vitamin d deficiency symptom in men and women, vitamin D ki kami से शरीर में जो प्रभाव पड़ता है उसके डिटेल्स। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना अपने इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, ताकि ऐसे वीडियो मिलता रहे। Thank you, bye.